आज के वीडियों हम बनाएंगे तोरन वह भी फॉल से और दियों से इसके लिए मैंने कुछ फॉल ले लिए आप तीन कलर की कोई भी फॉल ले सकते हैं और मैं साथ दिये लोंगी इसके लिए ठीक है तो सबसे पहले हम दिये को डेकोरेट करेंगे तो सबसे पहले सको हम कलर कर लेते हैं जल्दी जल्दी कर आप अपने मंद के अंसार कर सकते हैं मैं हरा और लाल लूंगी और इसे हम मंद चाहिए डिजाइन से बना सकते इसके उपर या आप चाहिए तो सितारे लगा ले देखिए मैंने इस तरीके से बना लिया है सुखने के बाद ही है अम ऐसे तरीके सारे बना लूंगी आप देखिए सुखे है अब यह जो फॉल इसको मैंने आधा-धा कट कर लिया है अपने दर्वाजे के लंबाई के अनुसार और इसे हम के जिसकी स्टार्टिंग पॉइंट इसे हमें के अधागे से बन लूंगी है कि अच्छी तरी से मोट लगाने के वार इसको कट कर देए अब आ इससे तो और आ इसे तो किसी चीज़ से हागा ज़्या तर सब्रह्त में अब َशेये तरीके से पूरी चोटी बनाने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ और अगर आपकी फॉल ज्यादा पतली है तो आप इसको अंदर कोई अलग रंग का कपड़ा भी लगा सकते हैं तो थोड़ी मौटी हो जाएगी यह देखिए यह मैंने इस तरीके से पूरा बना लिया है थीयृ मैं दोड़ी बनाएंगे और लटकन बनाएंगे तो दोरी के लिए हम क्या करेंगे है जो बचाहो जो खपड़ा है उससे हम पतली-पतली प 다ेम से एंठन वाली पत्ती बना लाएं कियं या पिर आप दो चोटी ब्बना पिर चोटी बना कर भी पत्तिया बना सकते हैं यह देखिया है ना इस तरह किसमें छोटा समझलब धागे से बांद दिया उसका एंडिंग पॉइंट तो इसे भी हम अभी साइड में रखेंगे अब जो हमने दिये लिए थे उसके लिए हम लटकन बनाएंगे तो कुछ गंटी बची हुई है और यह कुछ में जूमर का सामा लिए वान बचा हुआ है तो इसे की साइटा से हम मैं वह कि बना लुए है तो सबसे पहले लेंगे स्वे दवाग और उसमें यह सारे हम पिरो लेंगे है आपको पिरो के एक पिना कर दिखा दिती हूं वैसे ही सारे बनाने अ कि देखिया तो यह ने इस्टार्टिंग में कुछ है पर गडिक मोती आप ये पिंग वाली जो पती है पिर एक मोती है और पती फिर एक मोती चोटा बड़ाप के सकते हैं कि इस तरीके से पाइप थी में पास चार पांच थे तो मैंने उसको आधा-धा कट कर लिया था यह कैंची से आसानी से कट हो जाते है तो इसमें लटका के देख लेते हैं कि अगर इतना अच्छा लगे तो ठीक है नहीं तो और चोटा बड़ा कर लेंगे तो इतना मुझे इन ठीक है इस जो आए ग्डी की तक सफावर्च करेंगे घ्चा जोड़ा देना है उसको अच्छे से दू तीन भास घटता है कि निकाल कर और है इसमें जोड़ देना है तो मैं एक डोरी में दो लटकन लगा रही हूँ अगर आपको तीन अच्छा लगता है तो आप तीन भी लगा सकते हैं कि मैं इसको जादा है भी नहीं करूंगी क्योंकि दियों की मतलब जो बजन हो जाता उससे तो यह कुछ तरीके से दिखाई देगा है तो यह से एक बन गया है ऐसे ही मैं इसे चार मैंने बड़े साइस के लिए दोरी रखी हुई है और तीन है वह इसे थोड़े से छोटे रखोंगी है और दोरी में भी नाप आप अपने इच्छा अनुसार रख सकते हैं कि अगर पैटर्न की बात करूं तो इसमें दो पल्लर वाला जो दो पार्ट वाला जो बन आते तो ररंट वह भी बना सकते हैं जो सेंटर में छोटा होता साइट से बड़ा होता जाता आप और तीन पार्ट वाला बनाना तो भी बना सकते हैं तभी मैं तो पूरा बना रहे हैं मतलब एक चोटा एक बड़ा एक चोटा बड़ा देखिए मैंने बड़ी बना रहे हैं और यह थोड़ी छोटी वाली है ठीक है यह तीन दे यह हो गया अब जो मेरे पास कुछ घंटी बच लगा दिए डूरी में डालका तो मैंने देखिए इस तरह किसे बैना लिए है कि घंटी को सुछी से टाक के और मोड़ी डाल दिया उसमें टूटल 6 बनाए है सब की बीच विच में एक लगाने के लिए है कि देखिए तब जो हमारी पत्ती है ना इसको यह चार है बड़ी लगाने लगाने के लिगाने के लिए लगाना बहुत आसान है अगर आपके पास होट गलु काने तो आप उससे भी चिपका सकते हैं और क्योंकि पुला कपड़े का है तो मैं सुई धागई प्रिफर करूंगा उसी से ठाके लगा अच्छे से तो चौक से निशान लगा लें अच्छे तरीके से ताकि वह आगी पीछे ना हो देखिए मैंने यह चार लगा लिए है अब इसके जो बीच में में तो जो मीडियम वालि जो है दोरी वह लगाएंगे और इसके बीच में फिर वह घंटे वाली तो लास्ट में जो में तो लगा लिए ज़ाएगा टागा लिए यह कुछ तो इसे भी इसी में लगा दूँग और इसी से जो लटका कील में लगाने के लिए बनाना है वह भी इसी से बन कि मैंने नॉट लगाई यहां पर और इसको सेंटर से नहीं लगाना है एक लोड़ी मतलब छोटी और बड़ी रखनी है अब जो छोटा साइज है वो तो नीचे रहेगा जो बड़ी बड़ा बड़ा है तहां से हमें होग बनाते हुए यहां पिसको हम स्टिच कर देंगा जहा आपको तुरुन क्या सालग और यह वीडियो कैसे लेंगी प्लीज कमेंड में बताएगा वीडियो को लाइक और शेयर करें प्लीज अगर आप मेरे चैनल पहली बार आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें वीडियो देखने लिए थैंक यू मिलते हैं अगली वी हुआ करें लेंगे